मैं गीत गाता मुस्कुराता चले जा रहा था, अपने आप में मगन कर्म पथ पर बढ़े जा रहा था। तभी देखा आगे एक बगीचा जो आग की लपटों में जले जा रहा था। देख ऐसा विध्वंस दृश्य, न जाने क्यों ये मन डरे जा रहा था। बगीचे पर लिखा था भारत, और चलते बगीचे में एक देवी खड़ी थी। देख के उस देवी का हाल हृदय में ना जाने कैसी पीड़ा जगी थी। वो कोई और नहीं थी दोस्त, वो भारत माँ थी मेरी, जो हाथों में तिरंगा थाम असहनीय दर्द में लहू से लिपटी पड़ी थी। मैंने नम आँखों से पूछा, माँ ये तेरा हाल किसने किया? किसने तेरे इस हरे भरे बागीचे भारत को यूं आग की लपटों में खाक कर दिया? वो बोली, मत पूछ दीप, तभी बेहतर होगा, ये मेरे ही बच्चों की दी हुई चोट है, ना चाहते हुए भी मुझे तो सहना होगा। फूट फूट कर वो रोने लगी और उसके आंखों से अश्रु की धारा बहने लगी। समेटे हुए थी जो भी वो दर्द, अपना हर दर्द मुझसे कहने लगी। वो बोली, दीप, एक समय था जब इस बागीचे को भगत सिंह, सुभाष चंद्र जैसे कई लालों ने अपनी कुर्बानी देकर भी सींचा था, और एक आज का समय है, यहाँ मेरे अपने ही लाल इस हरे भरे बगीचे भारत को यूँ खाक करने में लगे हुए हैं। कहीं धर्मों के नाम पे तो कहीं राजनीति की गंदी चाल से, कहीं विरोध के नाम पे दंगों से, तो कहीं आपसी विवाद पे हर बार मुझे ही तो कष्ट पहुंचाया जाता है। कुर्बानी देकर सींचे गए मेरे इस बगीचे भारत को कितनी बार इसी तरह आग की लपटों में सुलगाया जाता है। देखती हूँ जब भी ये दृश्य, मुझे अपने कलाम और अंबेडकर कई बेटों की याद आ जाती है। आज भी मेरी आंचल है दीप, लक्ष्मी और सरोजनी जैसी बेटियों के प्यार को तरस जाती है। शब्द ना थे मेरे पास अब कुछ कहने को, पत्थर समान चुप्पी साधे बस मैं मौन खड़ा था। अंतर मन में चल रहा था द्वंद्व, या कह दूं इस सब में मेरा भी दोष बड़ा था। आखिर मैं कितनों को समझाता, कितनों में देश प्रेम जगाता। झरझर जलते इस बगीचे को मैं बचाता भी तो कैसे बचाता। झरझर जलते इस बगीचे को मैं बचाता भी तो कैसे बचाता।